हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं सागर अली और आप देख रहे हो Sagar Ali Vlogs. उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि किसी भी सब्जेक्ट की आउटलाइन कैसे कवर की जाए। इस वीडियो में स्टूडेंट्स के डिमांड पे हम डिस्कस करने वाले हैं कि कोई भी presentation कैसे बनाई जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम कुछ आउटलाइन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि presentation कैसे बनाया जाए। उसके बाद presentation अगर आप दे रहे हो तो कौन सी लैंग्वेज होने ज़रूरी है। अब यहाँ पर अगर आप presentation दे रहे हो तो उसके बाद आपके you know advantages कौन से हैं, तो ये सब इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले जो आपका स्टेप है वो है आपके रफ पेपर या रफ कॉपी। जो भी टीचर आपको presentation दे रहा है तो ज़ाहिर बात है उसने आपको वो टॉपिक पढ़ाया होगा। उसका अगर आपने क्लास अटेंड किया है तो अपनी रफ कॉपी खोल के उस टॉपिक को वहाँ से रिवीजन करें। उस टॉपिक को रिवीजन करने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है डिस्कशन। वहाँ पर जहाँ पर जो आप पढ़ रहे हो वहाँ पर दूसरे स्टूडेंट्स भी होंगे, वही टॉपिक आप उन स्टूडेंट्स से डिस्कस कर सकते हो। डिस्कस करके जो लर्निंग है आप उसको रफ पेपर, अपने रफ पेपर में ऐड कर सकते हो एक्स्ट्रा। देयरफॉर जो थर्ड स्टेप है वो है यूट्यूब। आप यूट्यूब पे जाएं, यूट्यूब पे उसी टॉपिक के बारे में, for example role of technology है, सर ने पढ़ाया होगा, दोस्तों से शेयर किया, वहीं आप टॉपिक उसी पे आप रोल ऑफ टेक्नोलॉजी पे वीडियो देखें। अब स्टूडेंट्स की यहाँ पर गलती होती है, स्टूडेंट एक ही वीडियो देखते हैं वहाँ से presentation बनाते हैं, नहीं। अब role of technology for example topic है या आपका कोई भी टॉपिक है, उस टॉपिक के अंदर आप पांच वीडियोस देखो, चार से पांच वीडियो, वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी राइटर्स के बारे में, किस राइटर ने टेक्नोलॉजी के बारे में क्या कहा है। वहाँ पर परसेंटेजेस बनेगी कि इतनी परसेंटेज टेक्नोलॉजी इस मुल्क में यूज़ होती है या मैन्युफैक्चर होती है। वहाँ पर आपको आगे आ, उस टेक्नोलॉजी के यूजेस या न्यू जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जो कि मे भी आप किसी और वीडियो में ना ले सकते हो। सो सिंपली जब भी आप presentation तैयार कर रहे हो तो उस presentation को आपको चार से पाँच वीडियो यूट्यूब पे देखने हैं। अगर आप यहाँ पर कहोगे कि यहाँ पर टाइम वेस्ट होगा, नहीं, यहाँ पर क्या होगा, जब आपकी क्वेश्चन सीरीज़ होगी तो क्वेश्चन सीरीज़ में जो बच्चे आपसे क्वेश्चन करेंगे मे बी वो क्वेश्चन उन्हीं वीडियोस में से आपको जवाब हो और उनको जवाब दे सके। उसके साथ साथ टीचर भी क्वेश्चन कर सकता है, उसके साथ साथ आपकी और इन्फॉर्मेशन बढ़ेगी उस टॉपिक के बारे में, टॉपिक ब्रॉडर हो जाएगा जब आप दूसरे लोगों को सुनते हो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे। यूट्यूब के बाद अगर आपको टाइम बचे तो आप चैट जीपीटी पे वही टॉपिक लिखें, उसके बारे में थोड़ा रिटर्न है मटीरियल उसको थोड़ा पढ़ लें। एट the end जो हमारा है फाइनलाइज करें अपनी presentation को, वो कैसे। अब आपको दो प्रोसेस है। अगर आपकी presentation पीपीटी पे है तो आप क्या करें, अपनी एम एस ऑफिस में या पीपीटी में वहीं जो डेटा है आउटलाइन बनाकर पहले अपनी आउटलाइन बनाएं किसी भी रफ पेपर पे, उसी आउटलाइन को आप चैट जीपीटी पे लिखो कि ये मेरी आउटलाइन है, काइंडली इंप्रूव इट। तो उसी आउटलाइन को चैट जीपीटी थोड़ा बहुत इंप्रूव करेगा, उसमें आपकी क्रिएटिविटी भी यूज़ होगी और एआई की भी क्रिएटिविटी यूज़ होगी। So simply at the end आप अगर पीपीटी में दे रहे हैं तो एमएस ऑफिस में टाइप करके पीपीटी में कन्वर्ट कर सकते हो डिफरेंट एआई टूल्स को यूज़ करके, या फिर अगर सिंपली फिजिकली आप presentation दे रहे हो तो आप हैंड रिटन बना सकते हो अपनी presentation. अब यहाँ पर हमारे एडवांटेजेस हैं कि presentation अगर आप दे रहे हो तो उसके एडवांटेज क्या हैं, लेकिन उससे पहले एक दूसरी हम बात करेंगे। ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स presentation में अच्छी एफर्ट्स डालते हैं बनाने में, लेकिन यहाँ पर एक गलती करते हैं, अपनी presentation उर्दू या सिंधी में देते हैं। कोशिश करें जो आपकी अकेडमिक है यूनिवर्सिटी, वहाँ पर presentation अपनी इंग्लिश में दें, क्योंकि वहाँ पर जो प्लेटफॉर्म है वो अकेडमिकली सारे सब्जेक्ट आपके इंग्लिश में है। सो, अपनी जो मीडियम है, लैंग्वेज, मीडियम लैंग्वेज है, वो उसको कोशिश करें इंग्लिश में करें ताकि उसका एक फ़ायदा हो। कौन सा? Simply whenever you will improve your paragraph writing you can improve your speaking as well. जो भी आप लिख रहे हो उसको आप प्रेजेंट करोगे तो वो इंग्लिश में करोगे, उससे आपकी you know speaking skills enhance होगी, उसके साथ साथ आपकी राइटिंग स्किल्स इनहेंस होगी। अब आते हैं आगे, जब आप presentation दे दोगे तो वहाँ पर आपका जो इम्प्रेशन है नॉट ओनली स्टूडेंट्स के ऊपर, लेकिन उसके साथ साथ जो टीचर्स हैं उनके ऊपर भी अच्छा इंप्रेशन बनता है। फॉर एग्जांपल वो कैसे आपकी स्पीकिंग वो नोटिस करेंगे कि कौन सा मीडियम वो यूज़ कर रहा है, इंग्लिश कर रहा है। उसके साथ साथ आपके जो बॉडी लैंग्वेज है उसको वो नोटिस करेंगे। बॉडी लैंग्वेज के बाद जो आपकी आई कांटेक्ट है या फ्रीक्वेंसी है या आपकी जो you know के presentation लिखी कैसे है, कौन, कौन सी टर्मिनोलॉजी है, उसको आइडेंटिफाई करेंगे टीचर्स वगैरह, और स्टूडेंट्स को भी पता चल जाएगा कि उनके अंदर पोटेंशियल कितनी है और आपके अंदर कितनी है। एट द एंड यहाँ पर जो आपका फ़ायदा होता है वो प्रोबेबली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए ये होता है, जब आपके फाइनल्स पेपर्स होते हैं तो टीचर को आपका you know के रोल नंबर या नाम याद होता है, तो टीचर presentation को याद करके कुछ ग्रेस मार्क्स दे देता है, या फिर टीचर ज़्यादातर क्या होते हैं कि स्टूडेंट को जज कर लेते हैं way of talking, way of you know speaking, so way of you know writing. तो अगर आप क्लास में अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं तो प्रोबेबली टीचर जो है वो आपको फाइनल पेपर में भी अच्छी या ग्रेस मार्क्स दे देता है और आपको एक फेवर दे देता है, क्योंकि उसको पता होता है कि ये स्टूडेंट जो है वो क्लास में एक्टिव है, तो सिंपली उसने पेपर में भी अच्छी प्रिपरेशन की होगी। सो, आज के लिए वीडियो इतना ही। Thank you so much for watching. अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा तो लास्ट वीडियो देख के आप वहाँ से सीख सकते हो कि किसी भी सब्जेक्ट की आउटलाइन कैसे कवर की जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।